शरीर के अनचाहे बालों से अगर आप भी बहुत ज़्यादा परेशान हो गए हो और एक ही बार में पाना चाहते हैं छुटकारा, अगर आप चाहते हैं कि जो अनवांटेड बाल है ये बिल्कुल भी आपके शरीर पर दोबारा लौट कर नहीं आए, तो आप बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हैं। बहुत सारे लोग जो है पार्लर जाते हैं, थ्रेडिंग कराते हैं, वैक्सिंग कराते हैं, तरह तरह की हेयर रिमूवल क्रीम का क्रीम अप्लाई करते हैं, लेकिन इन सभी चीज़ों से दर्द होता है और वापस से बाल जो है दोबारा से 10-12 दिन में आने लगते हैं। साथ ही साथ हमारा समय और पैसा दोनों ही खर्च होता है। तो दोस्तों आज एकदम जादुई रेमेडी लेकर आई हूँ जिसके इस्तेमाल से अनचाहे बाल एक ही झटके में रिमूव हो जाएंगे। तो ये जो दो मेन इंग्रेडिएंट्स है दोस्तों, ये हर किसी के घर पे आसानी से मिल जाते हैं। इन दोनों ही चीज़ों को लेकर हम इस रेमेडी को बनाने जा रहे हैं। फटाफट से वीडियो को देख लेते हैं, ज़्यादा समय नहीं लूँगी आपका, लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट ज़रूर करना चाहूँगी। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग अमेजिंग वीडियोस मैं आपके लिए रोज़ लाती रहती हूँ। साथ ही वीडियो पे एक छोटा सा लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। दोस्तों सबसे पहली चीज़ जो आपको लेनी है वो है शक्कर। तो शक्कर आपको थोड़ा सा ज़्यादा लेना है, एक से दो चम्मच के करीब आपको यहाँ पर शक्कर का इस्तेमाल करना है। शक्कर जो है दोस्तों हम सभी के घर पे आसानी से मिल जाती है, अवेलेबल होती है। शक्कर जो है आपकी स्किन के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। अगर आपको अपने बालों को, अनचाहे बालों को हमेशा के लिए आप हटाना चाहते हैं तो शक्कर का इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा। अनचाहे जो बाल है उन्हें हमेशा के लिए हटाने में चीनी बहुत ही ज़्यादा आपकी मदद करती है। अब चीनी में आपको मिलानी है चुटकी भर हल्दी पाउडर। आप यहाँ पर वाइल्ड टर्मरिक का इस्तेमाल कर सकते हैं और अगर आपके पास वाइल्ड टर्मरिक नहीं है तो आप यहाँ पर किचन वाली हल्दी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस आपको चुटकी भर हल्दी यहाँ पर लगने वाली है। दोस्तों अगली चीज़ जो हमें यहाँ पर लेनी है वो है नींबू। नींबू में होता है सिट्रिक एसिड, जो आपके बालों को जड़ों से निकालने में आपकी मदद करता है और साथ ही साथ बालों की ग्रोथ को भी कम करता है। ये सारी की सारी चीज़ें हम ऐसे ले रहे हैं जो कि आपके बालों को, अनचाहे बालों को पूरी तरीके से रिमूव करने में आपकी मदद करती है। इन सभी चीज़ों को आप आपस में मिक्स कर लीजिए। अब आपको यहाँ पर पानी लेना है और पानी आपको मिलाना है कम से कम दो चम्मच। दोस्तों इस रेमेडी की खास बात यह है कि आप इस रेमेडी को ना स्टोर करके भी रख सकते हैं। जैसे पार्लर जाते हैं जो वैक्स रहता है ना उसको बार बार हमें गर्म करके लगाना पड़ता है, तो ऐसा इसमें आपको बिल्कुल भी नहीं करना पड़ेगा। आप एक बार बनाइए, इसको स्टोर की करके रखिए और जब भी यूज़ करना हो बिना गर्म करे भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अब आपको एक पैन लेना है जिसमें आपको इसे गर्म करना है। तो मैंने यहाँ पर एक पैन ले लिया है और ये जो रेमेडी है मैंने बना करके रखी थी उसको इसमें हम डाल देंगे और इसको गर्म करना है आपको। कम से कम दो तीन मिनट लगेगा। दो तीन मिनट में ये जो रेमेडी है बन करके हो जाएगी बिल्कुल तैयार। ये काफ़ी ज़्यादा लिक्विड ही है तो मैं इसमें एक और चम्मच चीनी ऐड कर रही हूँ ताकि इसकी जो कंसिस्टेंसी है बिल्कुल परफेक्ट बने। कंटिन्यू आपको चलाते रहना है, चलाते हुए इसको आपको पकाना है ताकि अच्छे से जो चीनी हमने इसमें ली है वो अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए। बिल्कुल एक तार वाली जैसी चाशनी होती है ना, उसी तरीके से आपको इसे रेडी करना है। तो देखिए दोस्तों अच्छे से इसे हमने पका लिया है। अब गैस को बंद करते हैं और इसको ठंडा होने देते हैं। अब ये देखिए दोस्तों जो रेमेडी है बिल्कुल अच्छे से ठंडी हो चुकी है, यानी कि ना ज़्यादा ठंडा ना ज़्यादा गर्म, बिल्कुल आपकी जैसी स्किन सहन कर पाए ना उसी तरीके से आपको इसको ठंडा करना है। और कंसिस्टेंसी भी आप देख सकते हैं कि अच्छी खासी गाढ़ी हो चुकी है, बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी हमारी यहाँ पर बन चुकी है। अब इसको अप्लाई कैसे करना है, अनवांटेड बाल कैसे निकाला निकालना है, चलिए वो भी देख लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से ही आपको चाहिए होगा। एक तार वाला जो है ना, ये आपका इसमें यहाँ पर बन चुका है। आप इस रेमेडी को ना ठंडा भी अप्लाई कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर जो है बाल है, थोड़ा ज़्यादा नहीं है, थोड़े थोड़े से बाल है, तो मैंने थोड़ी सी यहाँ पर रेमेडी ली है, उसको ना एकदम आपको लगा देना है। ज़्यादा मोटे लेयर में नहीं, पतले लेयर में आपको लगाना है। इसको लगाने से पहले एक बात का, का ध्यान रखना है आपको कि आपको अच्छे से आपकी स्किन को क्लीन कर लेना है, यानी कि कोई बॉडी लोशन वगैरह आपकी स्किन पे लगा हुआ नहीं रहना चाहिए। तो अच्छे से अप्लाई कर लीजिए, धो करके पोंछ करके फिर अप्लाई कीजिए। अब आप ले लीजिए कोई कपड़ा या फिर कोई वैक्सिंग स्ट्रिप। तो मैंने यहाँ पर वैक्सिंग स्ट्रिप ली है। आपके पास अगर ये नहीं है तो आप कपड़े का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस कपड़े को इस तरीके से लगा करके आपको अपोजिट डायरेक्शन में, जहाँ पर बाल आ, जहाँ से बाल आ रहे हैं ना, उसके अपोजिट डायरेक्शन में खींचते हुए आपको निकालना है। इससे आप देखेंगे जितने भी अनवांटेड बाल हैं वो बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं, क्योंकि जितनी भी हमने इसमें चीज़ें इस्तेमाल की हैं वो आपके बालों की जड़ों को कमज़ोर करती है और आपके बालों को जड़ों से ही निकाल देती है। तो देखिए दोस्तों, आप खुद देख सकते हैं बाल कितनी आसानी से यहाँ पर निकलना शुरू हो गए हैं। इस रेमेडी की अच्छी बात यह है कि इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है। इसी तरीके से आप अपने हाथ पैरों के बाल को आराम से निकाल सकते हैं। अब मैंने उस जगह को वॉश कर लिया जहाँ पर मैंने इस रेमेडी को लगाया था। अब उसके बाद उस जगह को आपको अच्छे से ड्राई करके इसके ऊपर जो फिटकरी होती है ना, जो एलम जिसको हम बोलते हैं, उसको गीला करके आप एलम थोड़ा सा अपने हाथ पर लगा लीजिए। आप चाहें तो जो बॉडी लोशन होता है वो भी आप इसके ऊपर लगा सकते हैं। बस ये लगा करके आप छोड़ दीजिए। बहुत ही अच्छी रेमेडी दोस्तों, करके देखिएगा ट्राई, बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों वीडियो यदि थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो हमेशा की तरह एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में शेयर कीजिए ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए। Thank you so much for watching this video friends. मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।